वेलकम बच्चों, अब हम हमारा जो सेकेंड चैप्टर है linear equation in one variable उसमें देखने वाले हैं हमारा next point solving equations having variables on both side. इससे पहले हमने क्या देखा था? इससे पहले बच्चों हमने देखा था equations having variable at one side और इक्वेशन एट अदर साइड, मतलब एक साइड में ही वेरिएबल था हमारे पास, ठीक है। तो अब हम देखने वाले हैं जब दोनों तरफ हमारे पास वेरिएबल हो तो हम कैसे सॉल्व करते हैं। मैं एक बार रिवाइज करवा दूं आपको, हम, हमने इससे पहले क्या देखा था। देखिए बच्चों, इससे पहले हमने linear equation in one variable with variable on one side देखा था, उसमें सॉल्विंग देखा था। उसके बाद हमने identity, identify the terms having the same variables ये देख लिया था, जिसके पास सेम वेरिएबल्स है उसको एक साइड में करते थे हम, और इसमें हमने उसके बाद देखा था एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस में हमने सॉल्व करना देख लिया था। तो चलिए अब देखते हैं हम having equations having variables on both side, ठीक है, इक्वेशंस जिनके पास वेरिएबल बोथ साइड पे हो। तो चलिए अब देखते हैं। तो देखिए बच्चों, आप स्कूल बस से अगर जाते हैं तो आपने ये नोटिस किया होगा जहां पर ज्यादा ट्रैफिक होता है तो आपका जो स्कूल ड्राइवर होते हैं हमारे, जो बस के ड्राइवर, वो क्या करते हैं, वो स्पीड बढ़ाते हैं गाड़ी की? नहीं ना, वो स्पीड कम करते हैं। उसके बाद देखिए जब ट्रैफिक कम होता है हमारे पास तो वो स्पीड इंक्रीज कर लेते हैं, क्योंकि हमारे पास ट्रैफिक ज्यादा है नहीं तो हम गाड़ी की स्पीड इंक्रीज कर सकते हैं थोड़ी सी। तो देखिए हमें यहां पे दिया हुआ है school bus covers a distance in three hours less traffic, मतलब जब ट्रैफिक लेस होता है तो वो लोग थ्री, थ्री, थ्री आवर्स में डिस्टेंस कवर कर लेते हैं। It covers the same distance back through heavy traffic in four hours, मतलब कि जो फो, जो सेम डिस्टेंस उन्होंने कवर किया था थ्री आवर्स में, देखिए थ्री आवर्स में जो डिस्टेंस कवर किया था, अब उनको टाइम लग रहा है, जब हेवी ट्रैफिक है तो उनको टाइम कितना लग रहा है, फोर आवर्स का। If the traffic affects the speed of bus by two kilometre per hour, मतलब जब ट्रैफिक है तो वो उनका डिस्टेंस का कितना अफेक्ट कर रहा है, वो अफेक्ट कर रहा है टू किलोमीटर पर आवर, मतलब टू किलोमीटर से उनकी स्पीड डिक्रीज हो रही है। कब डिक्रीज हो रही है? जब ट्रैफिक ज्यादा है। Find the speed of bus in regular traffic, जब ट्रैफिक रेगुलर होगा तो हमें उसकी स्पीड फाइंड करनी है। तो चलिए अब देखते हैं हम इसे कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो बच्चों अब हमें यहाँ पे इक्वेशन बनाना होगा। इक्वेशन कैसे बनाना है, हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि school bus covers a distance in three hours in less traffic. तो ट्रैफिक जब कम होता है तो बस कितना कवर करती है, थ्री आवर्स में ज्यादा डिस्टेंस कवर करती है, ठीक है। तो देखिए मैं यहां पे let the distance उससे पहले बच्चों हमको क्या करना पड़ेगा, जो रेगुलर ट्रैफिक में जो स्पीड है उसकी, उसको एक्स लेना पड़ेगा। देखिए, let the speed of bus in regular traffic be x. So उसके बाद the distance covered by bus in less traffic, less traffic, less traffic में बस कितना डिस्टेंस कवर करती है, लेस ट्रैफिक में बस ज्यादा ट्रैफिक के, मतलब जो ज्यादा ट्रैफिक है उससे दो किलोमीटर पर आवर डिस्टेंस ज्यादा कवर करती है, हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो देखिए हम इस क्या करेंगे, लेस ट्रैफिक में वो कितना कवर करती है, लेस ट्रैफिक डिस्टेंस, ठीक है, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं लेस ट्रैफिक में वो कितना कवर करती है, कवर करती है एक्स प्लस टू। इसका मतलब हमें यहां पे दिया हुआ था x plus two kilometres per hour. ये जो टू किलोमीटर की स्पीड है वो ऐड की गई है, हमको क्वेश्चन में दिया हुआ था, देख लीजिए क्वेश्चन में हमें दिया हुआ था जब ज्यादा ट्रैफिक होता है तो उसकी स्पीड टू किलोमीटर से कम हो जाती है और कम ट्रैफिक होता है तो टू किलोमीटर से बढ़ जाती है। तो देखिए टू किलोमीटर पर आवर हमने ऐड कर दिया इसमें लेस ट्रैफिक में। अब और जब मोर ट्रैफिक होता है, यहां पे देखिए हैवी ट्रैफिक में क्या करती है गाड़ी, गाड़ी की स्पीड कम हो जाती है। इसका मतलब x minus two kilometre per hour, two kilometre से कम हो गई उसकी स्पीड। तो अब देखिए हमारे पास दो इक्वेशंस तो हमें मिल गए हैं ये वाले, ठीक है। अब हमें क्या करना है, लेस ट्रैफिक में कितना कवर करती है वो, थ्री आवर्स में कवर करती है स्पीड, थ्री आवर्स का जो होता है टाइमिंग उसमें कवर करती है इतना स्पीड, इतना डिस्टेंस कवर करती है गाड़ी। डिस्टेंस यहां पे लिख दे रहा हूं मैं ऊपर, डिस्टेंस कवर्ड। तो जो डिस्टेंस कवर्ड है वो सेम है दोनों का। तो देखिए यहां पे फोर आवर्स में कितना डिस्टेंस कवर करेगी वो, x minus two kilometre per hour, ठीक है। तो अब हमारे पास दो इक्वेशंस तो मिल गए हमें। तो देखिए ये दोनों इक्वेशंस हमने फॉर्म कर लिए हैं। तो अब चलो इसको सॉल्व करने का देखते हैं, अब सॉल्व कैसे करेंगे। अब देखो बच्चों हमको यहां पे क्या करना पड़ेगा, हमें इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हम इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो इक्वेशन होगा वो कैसे फॉर्म हो जाएगा, three x plus three into x plus three into two क्या होगा, सिक्स होगा। और यहां पे क्या हो जाएगा, फोर एक्स माइनस एट। तो बच्चों देखो हमको ये इक्वेशन यहां पे मिल गया। अब उसके बाद क्या करेंगे हम, इसके बाद क्या करेंगे, इसको शिफ्ट कर देंगे। ये जो हमारा थ्री एक्स है हम इसे यहां शिफ्ट कर देंगे।
तो देखिए थ्री एक्स की साइन यहाँ पे पॉजिटिव है तो यहाँ पे जाके नेगेटिव हो जाएगा। हमारे पास यहाँ बचेगा six is equals to four x minus three x minus eight, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद एट, एट जो है एट को हम इधर शिफ्ट कर देंगे। क्यों? क्योंकि x की जो टर्म्स है वो एक साइड हो जाएगी और जो हमारी ये वाली टर्म्स है वो एक साइड हो जाएगी। तो देखिए मैंने इसको यहाँ पे शिफ्ट कर लूंगा, यहाँ पे नेगेटिव साइन है तो यहाँ पे आके वो पॉजिटिव हो जाएगा। Six plus eight is equals to four x minus three x. अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्स प्लस एट कितना होता है बच्चों, सिक्स प्लस एट हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा fourteen is equals to four x minus three x क्या होगा, एक्स। तो इसका मतलब x की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी फोर्टीन। तो देखिए x की वैल्यू आ गई हमारे पास। अब इस x की वैल्यू को हम कहां पुट करेंगे, हम पुट करेंगे यहां पे, ठीक है, यहां पे पुट करेंगे। अब जो रेगुलर ट्रैफिक की स्पीड ली थी हमने, यहां पे पुट कर देंगे x, मतलब हमको स्पीड काहे की निकालनी थी, हमको निकालना था बस की स्पीड इन रेगुलर ट्रैफिक। तो रेगुलर ट्रैफिक में बस की स्पीड है, regular traffic bus speed is 14 kilometre per hour. तो देखिए ये हो गई उसकी speed. Hence the speed of bus in regular traffic is 14 kilometre per hour. अगर आपको कहा जाता है कि यहां पे भी निकालिए लेस ट्रैफिक में कितनी स्पीड है, तो हम क्या करते, लेस ट्रैफिक में उसकी x की वैल्यू पुट कर देते यहाँ पे, x की वैल्यू 14, 14 प्लस 2 कितना हो जाता, वो हो जाता 16 किलोमीटर पर आवर। और यहाँ पे मोर ट्रैफिक में 14 माइनस 2 12 किलोमीटर पर आवर। तो देखिए आप इस टाइप से इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope बच्चों आपको ये समझ में आ गया होगा। मैं आपको एक एग्जांपल दे दूंगा, आप सॉल्व कीजिए। तो देखिए बच्चों ये तीन एग्जांपल आप सॉल्व कीजिए, नहीं आता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं इसके बारे में। देखिए बच्चों मैं आपको यहाँ पे एक सिंपल बता दे रहा हूं ऊपर ऊपर से, तो आपको सॉल्व करने में आसानी जाएगी। तो देखो बच्चों इसमें क्या करेंगे हम, ये वाला थोड़ा सा आपको हार्ड लग रहा होगा, तो देखिए नाइन एक्स प्लस फोर दिया हुआ है इस तरफ और इस तरफ हमें दिया हुआ है three into x minus two plus eight. तो आप इसे मल्टीप्लाई कीजिएगा अंदर, उसके बाद ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस सिक्स, और यहां पे हम इसको सिक्स और एट को यहां पे कैलकुलेट करेंगे, तो उसके बाद यहां पर जो इक्वेशन मिलेगा वो हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू आप इधर शिफ्ट करके उसे सॉल्व कर लीजिएगा। सॉल्व कीजिए, नहीं आता है तो मुझसे पूछ लीजिए। आगे हम इसके एप्लीकेशंस देखेंगे, ठीक है बच्चों।